नमस्कार साथियों, जब कोई बड़ा कारनामा आप पहली बार करते हो तो लोग कहते हैं तुक्का है। जब उसी कारनामे को आप दूसरी बार कर देते हो तो लोग कहते हैं किस्मत का धनी हो। लेकिन जब उसी कारनामे को आप तीसरी बार दोहरा देते हो तब लोग कहते हैं कि नहीं बॉस, ये तुक्का नहीं है, ये किस्मत भी नहीं है, ये तो मेहनत है, प्लानिंग के साथ की गई मेहनत। और अफगानिस्तान इस समय वही प्लानिंग के साथ की गई मेहनत दिखा रही है, जिसने अभी तक सिर्फ दो वर्ल्ड कप खेले थे और सिर्फ एक जीत इनके खाते में थी स्कॉटलैंड के खिलाफ। लेकिन अब इस आईसीसी 2023 के विश्व कप में इनके खाते में तीन बड़ी जीते हैं, वो भी किनके अगेंस्ट? तीनों विश्व चैंपियंस के अगेंस्ट। पहली जीत इंग्लैंड, जो कि डिफेंडिंग चैंपियन है, 2019 का चैंपियन है, इन्होंने उसको पटकनी दी। दूसरी जीत पाकिस्तान उन्नीस सौ बानवे का विश्व चैंपियन, और तीसरी जीत श्रीलंका के खिलाफ उन्नीस सौ छियानवे का विश्व चैंपियन। और एक खास बात क्या आपको पता है कि ये तीनों पराजित टीमें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की भी विजेता रही हैं। तो अफगानिस्तान टीम की उपलब्धियों का हम बेशक इसका, इसका आकलन कर सकते हैं। और इन तीन टीमों, इन तीन जीतों के साथ अफगानिस्तान टीम का अभियान अभी भी जारी है और हमें याद रखना चाहिए कि वो सेमीफाइनल में पहुंच सकती है। उसके तीन मैच बाकी हैं। जी हां, अभी तीन मैच बाकी हैं। एक तो नीदरलैंड से, जो कि अपेक्षाकृत कमजोर प्रतिद्वंदी है, दो मैच उसके साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया से। अगर अफगानिस्तान टीम ये तीनों मैच जीत जाती है तो सीधा सेमीफाइनल पक्का है। दो मैच भी जीतती है तो भी अगर मगर के साथ सेमीफाइनल की संभावना जिंदा है उसकी। अफगानिस्तान के इस अलग से टेम्परामेंट का, इस, इस शानदार अभियान का, इस शानदार क्रिकेट का क्या कारण है? मैं आपके लिए पांच बड़े रीजन लेकर के आया हूं जो मुझे समझ में आए हैं। आप कमेंट करके बताना क्या ये सही है। पहला जो रीजन है वो है भारतीय क्रिकेट प्रशंसकों का शानदार सपोर्ट। अफगानिस्तान के जो कप्तान है शाहिदी, उन्होंने भी कहा है कि हमें ऐसा लग ही नहीं रहा है कि हम अफगानिस्तान में नहीं खेल रहे हैं। जहां भी जाते हैं, जिस मैदान में जाते हैं, बस माहौल बन जाता है। भारतीय क्रिकेट प्रेमी भारत के अलावा जिस टीम को सबसे ज्यादा प्यार दे रहे हैं, सबसे ज्यादा सपोर्ट दे रहे हैं, वो अफगानिस्तानी टीम है। और अफगानिस्तानी क्रिकेटर भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं हमें खुश करने की। पाकिस्तान को पटकने देकर के जिस तरह से इरफान पठान को उन्होंने झूमे जो पठान करवा दिया ना, वो बस देखने लायक था, बरसों तक याद किया जाएगा। क्या कारण है? तो पहला कारण मैंने आपको बता दिया है कि भारतीय क्रिकेट प्रशंसकों का जो यहाँ पर सपोर्ट है। दूसरा क्या कारण है? दूसरा कारण है माइंडसेट। जी हाँ, अफगानिस्तान क्रिकेटरों का माइंडसेट एकदम से चेंज हो गया है, एकदम से अलग सा दिखता है। इसका कारण है उनके कोच जोनाथन ट्रॉट। जी हाँ, पाकिस्तान के खिलाफ मैच से पहले जिस तरह से जो कि शाहिदी ने बताया है कि इन्होंने कुछ ऐसा कहा अफगानिस्तान के खिलाड़ियों से कि उनका टेम्परामेंट अचानक से चेंज हो गया, एकदम से वो जीत के लिए भर उठे और पाकिस्तान को आठ विकेट से पटकनी दे दी।
श्रीलंका के खिलाफ भी हमने यही देखा, जब एक व्हाइट बोर्ड का यूज किया गया ट्रॉट के द्वारा और उसमें उन्होंने बाकायदा प्लानिंग लिखी कि 10 ओवर में 50 रन, 20 ओवर तक हमें 100 रन चाहिए, 30 ओवर तक हमें 150 चाहिए, 40 ओवर तक हमें चाहिए 200 रन और 48वें ओवर में चाहिए 242 रन। और हम सबने देखा कि अफगानिस्तान के खिलाड़ियों ने इसी बिल्कुल इसी लीग पर चल करके मैच जीत लिया। तो ये बहुत बड़ी बात है कि आपके कोच जिस तरह के टारगेट आपको दे रहे हैं, आप उसको बिल्कुल अक्षरशः पालन कर रहे हैं, वही आप मैदान में दिखा रहे हैं। ये बहुत बड़ी बात है, बड़ी बड़ी टीमें नहीं कर पाती हैं। इंग्लैंड का हाल हम देख रहे हैं इस समय। तो दूसरी चीज है इनका टेम्परामेंट, यानी इनका जो माइंडसेट है वो। तीसरी चीज है इनका माइंडसेट ही है, लेकिन तीसरा जो बड़ा कारण है वो है अजय जडेजा, इस टीम के मेंटोर है हमारे हरफन मौला, पूर्व हरफन मौला अजय जडेजा। वो बहुत ही बड़े क्रिकेटर रहे हैं और बहुत ही कूल क्रिकेटर भी रहे हैं, अच्छे क्षेत्र रक्षक रहे हैं, विश्व के टॉप क्षेत्र रक्षकों में उनका नाम लिया जाता है। पाकिस्तानी क्रिकेटर शोएब मलिक ने भी उनके बारे में यही कहा है। क्या कहा है उन्होंने? कहा था कि जो अजय जडेजा जी हैं वो एक शानदार क्रिकेटर ब्रेन है, ब्रेन बहुत बड़ा ब्रेन, क्रिकेटिंग ब्रेन है, ऐसा उन्होंने कहा है। और वो चीज हमें अफगानिस्तान के खिलाड़ियों में दिख रही है। और जो भारतीय परिस्थितियों के साथ सामंजस्य बिठाना है वो उन्होंने बेहतर ढंग से इनको बताया है। साथ ही दबाव में किस तरह से आपको रिएक्ट करना है, किस तरह से कूल रहना है, अजय जडेजा इनके मेंटोर ने बहुत अच्छी तरह से बताया है। चौथा जो बड़ा कारण है वो है यहाँ की परिस्थितियां, यानी भारतीय परिस्थितियों में बेहतर अनुकूलन और यहाँ की परिस्थितियों का इनको आदी होना, क्योंकि यहाँ का जो प्रैक्टिस सेशन है इनका नोएडा में ही चलता रहता है। आईपीएल में बहुत सारे अफगान खिलाड़ी खेलते हैं, मुजीब हुए, राशिद हुए, नबी हुए, नूर हुए, ये सब आईपीएल में खेल करके और बड़े स्टार बने हैं, आईपीएल की ही ये लोग उपज हैं। तो इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है कि उन्हीं परिस्थितियों पर से आकर के उन्हीं मैदानों में उसी क्राउड के सामने फिर से आकर के खेलना है। जो पांचवा बड़ा रीजन है वो है भाई एक शेर है कि जिस ओर जवानी चलती है उस ओर जवाना जाता है। जी हाँ, अफगानिस्तान टीम भरपूर युवा है। हमने देखा उन्नीस सौ जो छियानवे की विश्व कप की विजेता टीम थी श्रीलंका की, युवाओं से भरी हुई थी। पाकिस्तान ने भी युवाओं से भरकर ही विश्व कप जीता था। 2003 में हमने देखा था भारतीय टीम युवाओं से भरी थी तो फाइनल तक का सफर तय किया था। 2019 में हमने देखा एकदम से नई इंग्लैंड टीम आई थी और ऐसा टेम्परामेंट दिखाया था उस युवा टीम ने कि बस विजेता बन गई थी। वही चीज आज हमें दिख रही है अफगानिस्तान के साथ। अफगानिस्तान के खिलाड़ियों की उम्र पर एक नजर डालते तो आपको समझ में आ जाएगा। रहमतुल्लाह गुरबाज तेईस साल, इब्राहिम जादरान तेईस साल, रहमत शाह जरूर तेईस तीस साल के हैं, शाहिदी अट्ठाईस साल, उमरजई तेईस साल, फारूकी तेईस साल, राशिद खान पच्चीस साल, नबी हालांकि सीनियर है लेकिन मुजीब उर रहमान बाईस तेईस साल और नूर अहमद का तो कहने क्या है, अट्ठारह साल का बंदा है और कमाल कर रहा है विश्व कप में। तो एक युवा टीम, युवा टेम्परामेंट, ये जूझने की क्षमता रखती है। भाई एक बात हमें समझनी चाहिए कि मेच्योरिटी आपको कप दिलाती है लेकिन जवानी आपको पहचान दिलाती है। तो ये एक पहचान ही तो बना रहे हैं। तो यहां पर हमें एक चीज नहीं भूलनी चाहिए कि अफगानिस्तान टीम एक ऐसे देश से आती है, एक ऐसे इलाके से आती है जहां पर खुशियां बहुत कम मिलती हैं। अफगानिस्तान लंबे समय युद्ध से जूझा है और यही अफगानिस्तान के कप्तान का भी कहना है कि हमारे यहाँ क्रिकेट ओनली थिंग हैप्पीनेस का, तो हम बस अपने देशवासियों को खुश करना चाहते हैं। इसीलिए उनको एक अजीब सी प्रेरणा मिलती है, अंदर से एक आग लगती है कि अपने देश के लिए खेल रहे हैं। वैसे हर कोई अपने देश के लिए खेलता है, लेकिन अफगानिस्तान वास्तव में एक लड़ाका प्रजाति है, हम सब जानते हैं, इतिहास उठा के देख लीजिए।